यदि सर्वांगसम वृत्तों में दो चाप बराबर हों तो उनकी संगत जीवाएं होंगी ए समांतर, बी समान, सी लंबवत, डी प्रतिच्छेदी। तो हमने दो सर्वांगसम वृत्त बनाए, एक का केंद्र ओ है और दूसरे का ओ डैश है। ए बी चाप जो है वो दूसरे वृत्त के सी डी चाप के बराबर है। तो ए बी ने जो ए बी चाप ने जो jiva बनाई वो है ए बी, और सी डी चाप ने जो, जो jiva बनाई वो है सी डी, चित्रानुसार जो हमने रेड कलर में, लाल रंग में दर्शा रखी है। अब चूंकि वृत्त जो हैं वो सर्वांगसम है और चाप बराबर है, इसलिए जो ए बी की लंबाई होगी, jiva ए बी की लंबाई, वो सी डी की, सी, jiva सी डी की लंबाई के बराबर होगा। अर्थात जो संगत जीवाएं बन रही हैं वो समान होंगी। तो यहाँ विकल्प बी सही है, संगत जीवाओं की लंबाइयां बराबर होंगी, समान होंगी। किसी वृत्त का ए डी एक व्यास है और ए बी एक jiva है। यदि ए डी बराबर चौंतीस सेंटीमीटर, ए बी बराबर तीस सेंटीमीटर है तो वृत्त के केंद्र से ए बी की दूरी है ए सत्रह सेंटीमीटर, बी पंद्रह सेंटीमीटर, सी चार सेंटीमीटर, डी विकल्प है आठ सेंटीमीटर। तो हमने चित्र बनाया, चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है और ए बी, ए डी वृत्त का एक व्यास है, व्यास केंद्र से गुजरता है, इसलिए ए बी पर ओ बिंदु स्थित है। ए डी की लंबाई हमें चौथा, चौंतीस सेंटीमीटर प्रश्न में दी गई है। ए बी एक jiva है और jiva की लंबाई है तीस सेंटीमीटर, तो ए बी बराबर हो गया यहाँ तीस सेंटीमीटर। हमें वृत्त के केंद्र से ओ से ए बी की दूरी अर्थात ओ एम को ज्ञात करना है। तो प्रश्न में हमें क्या ज्ञात करना है? ओ एम ज्ञात करना है, केंद्र से jiva की दूरी। अब स्पष्ट है कि जो एम बिंदु पर कोण बन रहा है ओ एम ए, ये कोण नब्बे डिग्री का होगा, क्योंकि ये दूरी है और दूरी सदैव लंबवत दूरी होती है, इसलिए ओ एम लंबवत है ए बी पर, ओ एम ए बी पर लंबवत है। अब जो केंद्र से किसी jiva पर लंब डालते हैं वो jiva को समद्विभाजित करता है, इसलिए ए एम जो होगा, ए एम और एम बी दोनों बराबर होंगे और इनका मान ए बी बटा दो होगा। तो यहाँ अब प्रश्न में क्या हमें दे रखा है कि वृत्त की, वृत्त का जो व्यास है ए डी वो चौंतीस सेंटीमीटर है, तो इसका मतलब वृत्त की त्रिज्या कितनी हो गई, सत्रह सेंटीमीटर हो गई। वृत्त की त्रिज्या व्यास बटे दो होगी, अर्थात जो ओ ए का मान है त्रिज्या वो सत्रह सेंटीमीटर के बराबर है और ए एम जो है वो तीस बटा दो होगा, क्योंकि जो लंब है ओ से jiva पर डाला गया लंब वो ए बी को समद्विभाजित करेगा, इसलिए ए एम बराबर हो गया ए बी बटा दो अर्थात पंद्रह सेंटीमीटर। अब हमें त्रिभुज ओ ओ एम ए में एक समकोण त्रिभुज है, उसमें हम देखते हैं कि यहाँ हम बोधायन के प्रमेय का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि ये एक समकोण त्रिभुज है तो कर्ण का स्क्वायर आधार स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर के बराबर होगा। तो बोधायन के प्रमेय से, क्योंकि त्रिभुज ए ओ एम में कोण ए एम ओ नब्बे डिग्री का है, इसलिए बोधायन का प्रमेय का प्रयोग किया जा सकता है। और यहाँ हमने प्रयोग में क्या किया, कर्ण का स्क्वायर बराबर दो शेष दो भुजाओं के वर्ग का योग, अर्थात जो ओ एम स्क्वायर हो गया वो कर्ण तो यहाँ पर क्योंकि नब्बे डिग्री के सामने वाली भुजा कर्ण होती है, तो कर्ण तो यहाँ हो गया ओ ए, आधार हो गया एम ओ और लंब हो गया ए एम। तो हमने क्या प्राप्त कर लिया, ओ एम स्क्वायर बराबर A O square minus A M का स्क्वायर। अब हमें ए ओ पता है, हमें ए ओ कितनी है, सत्रह सेंटीमीटर है, तो ए ओ का मान पता है, ए एम हम ज्ञात कर चुके हैं, ए एम हमारा है पंद्रह सेंटीमीटर। तो इन दोनों मानों को यहाँ रखना है और ओ एम का मान अर्थात जो हमारा अभिष्ट मान है ए बी की केंद्र से दूरी वो ज्ञात करनी है। तो यहाँ हमने सत्रह स्क्वायर माइनस पंद्रह स्क्वायर किया तो ये मान कितना हो गया, दो सौ नवासी माइनस दो सौ पच्चीस अर्थात चौंसठ। ओ एम स्क्वायर चौंसठ के बराबर है, तो ओ एम हो गया अंडर रूट चौंसठ अर्थात आठ सेंटीमीटर। ओ एम आठ सेंटीमीटर है, जो हमारी अभिष्ट जो लंबाई हम ज्ञात करना चाहते हैं केंद्र से jiva की दूरी वो आठ सेंटीमीटर है। और चूंकि यहाँ आठ सेंटीमीटर हमारा विकल्प कौन सा है, हमारा विकल्प है डी, डी विकल्प हमारा है आठ सेंटीमीटर। तो इसलिए केंद्र की ए, ए बी की केंद्र से दूरी आठ सेंटीमीटर है। हमारा विकल्प, हमारा विकल्प डी सही विकल्प है।